आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि Instagram Professional Account Ko Private Kaise करेंगे। तो गाइस अगर आप भी जानना चाहते हो कि Instagram Professional Account Ko Private Kaise Kare तो फिर इस वीडियो को देखते रहिए। वीडियो शुरू करने से पहले गाइस अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ में इस बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले इसके लिए करना क्या होगा, अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम को ओपन करेंगे। अब जैसे अपने फ़ोन में इंस्टाग्राम ओपन करेंगे उसके बाद सबसे पहले तो यहाँ पर आप अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो प्रोफेशनल डैशबोर्ड यहाँ पर लिखा हुआ हमें देखने को मिल रहा है, मतलब हमारा जो अकाउंट है वो प्रोफेशनल है। तो इसे प्राइवेट करना तो कैसे करेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले तो यहाँ पर हम थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे। थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद सेटिंग्स एंड प्राइवेसी में जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा प्राइवेसी अकाउंट, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से प्राइवेट अकाउंट इसे हम ऑन करेंगे तो यहाँ पर ये जो ऑन नहीं होगा, ठीक है ना। तो गाइज़ मैं आपको बता देता हूँ कि जो Professional Account रहता है उसे हम प्राइवेट नहीं कर पाएंगे। उसे प्राइवेट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर जो उसे पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट करना होगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से हम बैक जाएंगे। बैक जाने के बाद कंप्लीट मैं आपको बता देता हूँ, बैक जाएंगे कंप्लीट, उसके बाद फिर से होम पेज में आएंगे अपनी प्रोफाइल के ऊपर। उसके बाद फिर से थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर फिर से हमें सेटिंग पे क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर हम देखेंगे हमें एक ऑप्शन मिलेगा फॉर प्रोफेशनल। यहाँ पर देखते हो क्रिएटर टूल्स एंड कंट्रोल वाला ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमें थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और उसके बाद हमें यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा स्विच अकाउंट टाइप। यहाँ पर आप देखते हो स्विच अकाउंट टाइप का ऑप्शन है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर गाइज आप देख सकते हो एक ऑप्शन हमें शो हो रहा होगा स्विच टू पर्सनल अकाउंट। तो यहाँ पर हमें स्विच टू पर्सनल अकाउंट के ऊपर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर स्विच टू पर्सनल अकाउंट फिर से आ रहा है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद हमारा जो अकाउंट रहेगा वो Professional Account से पर्सनल अकाउंट में कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, फिर से जाएंगे अकाउंट के अंदर। अब यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये सेटिंग हमारी ओपन है तो थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे और नीचे की साइड में हमें एक ऑप्शन यहाँ पर शो होगा, मैं आपको बता देता हूँ प्राइवेसी वाला। देख सकते हो यहाँ पर जो है अकाउंट प्राइवेसी वाला ऑप्शन यहाँ पर हमारे सामने आ रहा है, इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर फिर से अपना जो प्राइवेट अकाउंट का ऑप्शन आ रहा है हम इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से प्राइवेट करेंगे तो ये ऑप्शन जो है प्राइवेट करने के लिए आ रहा है। यहाँ पर स्विच टू प्राइवेट के ऊपर हम क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमारा जो अकाउंट रहेगा वो सक्सेसफुली प्राइवेट हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा जो Professional Account था वो पर्सनल में कन्वर्ट करके हमने अपने Professional Account Ko Private कर लिया। तो इस तरह से गाइज Instagram Professional Account को आप प्राइवेट कर सकते हैं।